संशार हल्लावने जंग बहादुर को डरलाग दो अंतिया, सबई शडियंत्र को जाल बाटा उमकेर सक्ती शुद्रिनी करण, गर्न सफल र सक्चम जंग बहादुर परती, स्वयम राणा परिवार बाट पनी सक्ती संचय का लागी सडियंत्र भाय को पाईएंचा। परिष्टिती सिर्जना भाय को थियो। बेलायत की महाराणी भिक्टोरिया संग हात मिलाई, महाराणी बाटा हिज एक्सिलेंशी को उबाधी प्राप्त गरी, 6 फेबरु बरी अठार चाई एकाउन्न का दिन नेपाल फरके का जंग बहादुर लाई, 7 फेबरु बरी का दिन हत्या गरने सडेंत्र गरिये को थियो। उच्छ पतको स्वात चाखी शकेका जंग बहादुर का भाई हरु लाई, दाजुको बर्दो सक्ति देखेर डाहा भगय को थियो। जंग बहादुर का समर्थक हरुले सडेंत्र कारी लाई, जीर ले आखा निकालने, फांसी दिने माग गरेता पनी, जंग बहादुर ले भारत मा कईदगर्ने सजाय शुनाएगा थिये। भारत ले सडेंद्र कारी हरुलाई तीन बर्ष भंदा बड़ी कईदगर्न नमाने पची बद्री नर्षिम्वार अउपेंद्र लाई सजाये, माफिगरी काहमुन्डे चिकाईयो। तीन बर्ष को जेलमाई जय बहादुर को मिर्तु भायो बने करवीर खत्रिलाई जाती चिवत गरियो। बद्री नर्षिम्वालाई पाल पधपाई उनको नाम प्रधानमंद्र को रोलक्रम बाटा हटाईयेको थियो। इतिहां स्थिरोमणी बाबुराम आचारेले जंग बहादुर को बिरुद्दमा इयो शरेंत्र नभायको र जाली कागजपत्र तयार गरी बलपूर्भक अपराल स्विकार करना लगाईयेको कुराउल्ले गरेका छन। उनको भनाय अनुसार जंग बहादुर का जेठा छोरा जगत जंग को उमेर भन्दा बद्री नर्शिम्म का जेठा छोरा को उमेर बली थियो। उनको तरक प्रसांगिक देखें देए ना MS जयन का अनसार जंग बहादुर ब्रिटीश भक्त र बधरी नरशिम्म ब्रिटीश विरोधी साथ है शेना का प्रिय भायकाले जंग बहादुर घर आयरा बधरी नरशिम्म लाई पंचाउने प्रियास गरेका हुन यो तरक पनी युक्ती संगत देखें देए ना किने की जंग बहादुर ब्रिटीश भक्त मात्र नभायर राष्ट भक्त पनी थिये आपु बेलाहेत्म रहादा बंबहादुर ले रामरुशंगा प्रसासन चलाऊना नसकेको आरोप लगाउदे जंगा बहालिक घर्लाण भन्ने डर ले उनको नेपाल आगमन पस्चा ध्विय जनलाई फसाउन उदेशय बंबहादुरलई गरेको देखीँच। येस प्रकार ये शडेंत्र बंबाहदुर को कपोल कल्पित रचना को उपजमान न सकीन छा। उनलाई आफना गुप्तचर हरुले तुरुन्ते खाबर प्रदान गर्द थे। येस तो इस्तिति निर्मान गरेको कारां जंग बाहदुर जैरे पिनी आफु शुरक्षी धुना सफल भायगा थिये। आफनो निस्यत गरेको को हात्मा शिमित्राखनू राण परिवार का बीच जगडा हुने नदिनूर राण शासनको जग बल्यय बनावनू रहे को थियो। राणा परिबार मा जहडा उत्पन्न होने यही तुरुटी पुन रोलक्रम जीम्मेवार रहेको देखींचा। रोलक्रम सम्षोदन गरी पारिबारिक जहडा को बिजारो पन गरी देगा थिये। रोलक्रम जीम्मेवार रहेको देखींचा। एस नियमलाई राणा परिबार का महत्त्वकांग सी ब्यक्ति हरू परिबार्तन गरेर आफन स्वार्थमा क्येंदित गरन चान थे। यदि यो उत्तर धिकारी सम्बंदी रोलक्रम सुबेवस्तित भायको बाये राणा परिबार मा एसकीसिम अत्या जन घटना हरू घटने थिये न। भिविनन स्वार्थम हरू गर्दाईर दरबार भित्र होने स्वार्थमा आफनों अनुकुल पारदे जंगभादुर शक्ति माता पुगेत र जंगभादुर को असाधरन रूप मा बड़ेको शक्ति र प्रतिष्टा स्वयमोन के भायर सम्बंदी हरू को मनमा भने इस या दोईस उत्पन्न गर्ना प्रयाप्त थियो फल्सरोप उनिहरू यूरोप को यात्राले जंगभादुर जाती जूत भायको कुराहारू को अचार को आडमा उनलाई अपदस्त गरने मारने सरेंद्र राचन थाले का थिये तर फेबरु बरी अठार से एकाउन मा जनरल बंभ पहादुरूले सब़ई कुराहा को बलिभिष्तार लाऊंदे शाहीला भाय जनरल बद्रि नरसिम्म दाई जनरल जय बहादुर कुबर जनरल कांचा बाभु बलराम कुबर को माहिला चुरा चोरा काजी करविर खत्री रा माहिला सहईव जयादा उपेंद्र विक्रम सहा जं आपनी उनले जंगी परेट लाई गोली गठा दिये रा सतर कर रहना कणा उर्दी गरे तेस पची उनले तुरूंते ती सदंतर कारे लाई समाउना आपना विशासिला मानी शरुषको शाहिनिक पठाए राती भार्दरी सभा बस्यों त्यों सभा मां बंदी अवस्तामा रहेक अब जंगबाद ले मारने भैर सहा ज्यादा उपेंदर थर थर कामी रहे त्यों सभा मां ती चारेज़ना को केरकार भायो खांतलासि गरदा उपेंदर भायक और शरुषको प्रमार पाईयो तेसे राती सरुषको अपराद प्रस्वाप्रमार साहिला भाय जनल बद्रिनर स दिने वा उन्हेर को आखा फोरी दिने शुजा भरू आये तरह एसले प्रजार फोजमा असंतोस को भावना फैलने वा एस घटनाले बिरोदी हरुलाई निंदनात्म प्रचार करना सजीले उने भायकाले कोई खाना मा थुनने निद भायो रो नेपाल सरकार ले खाना खर्चा प्रते दिन एक रुपेया दिने भायो करवीर खलतरी जाती चीओ गरिये रो उनी एक बर्स समा आफनो घर मा कईद गरिये एक बर्स पचे महाराज धिराज को भीसेश आग्याले उक्त दुबई दन्ड देखियो उनी मुक्त भाय सेप्टेमबर अठार से तिर्पन इमा अल अधरी नर्शिम्मा आफना 14 बर्स का छोरा केदार नर्शिम्मा का सात्मा पालपा पठाईये शाहाज यादा उपेंद्र लाई एक बर्स पजी फेरी भाध्याउमा बंदी बनाय रो राकियो उनको ब्यावार संतो स्प्रत देखिये गाले पची उनलाई काटमंडुमा कसे ले पोल लगायो यो कुराले जंगा बहादुर गोदले आगो भायर दिरिसम्षे ला काटना तमशिये तर चलार धिरिसम्षे दाजुको खुट्टामा लंपसार परेर रुँदै यो आरफ सरासर लुटो हो मेरा विर्दमा स्रणत्र हो भनेर जोगी इसको कुने प्रमा जान थे जंग बहादुर को मिरतन पशी आफु शक्तिमा आउने निस्तित भहई काले इनले शिकार गरन पत्तर घट्टा गये को वेला जंग बहादुर को हत्याकर न यजना बनाए तर ये यजना को सुएको इनले कसलाई दिया दाजु रणो दिफ जो जंग बहादुर जन्ग बहादूर को हत्याको खबरकाफमंडनों पूत्याका पुगे मां शक्ति मारा है का जगत जंगाली शतना हरव नपतोने निपरी शक्त Parlamentरा. लुक आयरा उन्डे रणोदीप लाई नाम मात्र को स्रितिन महाराज बनायरा सारा सक्ती को प्रयुक आफुली गरे। लुक आयरा उन्डे रणोदीप को स्रितिन महाराज बने मां आफनों उठिवास लागने पत्तो पाय का धिर्शम्षर का सत्र भाई चोराले सरेंत्र गरेरा रणोदीप को हत्या गरे रशासन सत्ता कब्जा गरे। रणोदीप को हत्या पची उनका तरुनी स्रिमती हरुत्तिनी आपना प्रेमी भतिजा अरुसंगा बशे। धिर्शम्षर को बिर्द्धमा अनेक सरेंत्र को ताना बाना बुन्नामा लोगने लाई सर सयो गर्दे आएकी त्रय लोक्य की कांची शिरमतीले खुले रे धिर्शम्षर का संतानलाई शिरितिन बनाऊनमा सयो गर्णुको कारण बनी धेले रहस्या माई छा। उनी सम्षेर हरु संग मीलें। अथार्शे पचाशी को अंत्यत्तिर रावल पिंडी माँ भारते सयनिक प्रदसन हुने भायगो थियो। शिरितिन रणो दिपले बीर्शम्षेर लाई एस समहारोमा पठावने भायगा थिये। बीर्शम्षेर संग एस समहारोमा चार पलटन पनी जान दे थियो। जंग बाहदुर का जेठाच्वरा जगत जंग बीर्शम्षेर को अनुपस्तिति माँ फाइदा उठावने तयरी मा थिये। उताय बीर्शम्षेर पनी चार सशस्त्र फाउज मां आफनू पून अधिकार भायशके काले येसे अवसर मां आफनू अभिष्ट पूरा गरनी योजना मा लागे का थिये। नोबेंबर अठार से पचार सी इको दिन बीर्शम्षेर उनका भाई खडग सम्षेर, चंद्र सम्षेर, डंबर सम्षेर एबं भीम सम्षेर बैदेशिक बिभाग का बलवान काजी को साथ मा दरवार मा हाजिर वायए। एक गोली रणदीप शिंग को चाती मा आने। तेसको साथ ही बीर्शम्षेर को अन्नी उपस्तित भाई हरूले पनी दुई भायर गरे। तोनुंता ही रणदीप को प्राण पखेर उगए। पुरक्षित राखने योजना पुनक गर्णमा कुने इत्रूटी रहन दियन। दीर समझर का छोरा हरू बाय कार्मंडुम भाय का राणदा हरू का परिबार भेटिय जती सबै उसे दिन मा रिये। ये सात्या कांडमा ब्रिद्ध युवाशिशिको कुने बिचार राखिये न। जीत जंग, रणबिर जंग, पद्म जंग, ध्वजन अरे शिम्म रा अम्मर जंगले ब्रेटिश राजदुता बास्मा सरण लिये काले उनिहरू को प्राण पचियो। पची उनिहरू हिंदुस्तान लखेटिये। त्रयलोक्य बिक्रम साकी जेठी महाराणी लिपनी ब्रेटिश राजदुता बास्मा सरण लिये। पची उनिपनी असहाय अवस्तामा कलकत्तमा निर्वासित भईन। पुर्वा प्रत्तिक्य अनसार शिरिपांच माहिली महाराणी द्वारा महाराज धिराज को पंजा पत्र पायकारे भीर समसेर नेपाल का प्रधान मंत्रिभाय।